ऑडियो तीन, पुस्तक मित्र भाव बढ़ाने की कला। पूरी तरह से सच्ची मित्रता का प्राप्त हो जाना बड़ा कठिन है। इन्हीं सौभाग्यशालियों को ही वैसे सखा मिलते हैं। पर इससे नीचे दर्जे के भले मानस मध्यम श्रेणी के मित्र मिल जाएँ तो भी अच्छा है। वैसी मित्रता भी उपयोगी होती है। संभव है कि किसी मित्र से भूल हो, वह उतनी सच्चाई या ज़िम्मेदारी न प्रकट कर सके जितनी की सच्ची मित्रता के लिए आवश्यक है तो भी निरुत्साहित नहीं होना चाहिए। जो भूल दूसरे की ओर से दिखाई गई हो, उसकी उपेक्षा कर देना चाहिए। उलाहने के या झगड़े के रूप में नहीं, वरन अकेले में अत्यंत मधुर शब्दों में उसे समझा देना चाहिए कि वैसी भूल करना उचित नहीं। यह बहुत ही बुरा है कि मित्र की भूल के लिए उससे पूछा ना जाए या उसे समझाया ना जाए, पर पेट में बुराई की गांठ के रूप में बाँध लिया जाए। ऐसी गांठें जब मन में इकट्ठी होती रहती हैं तो धीरे धीरे मन मुटाव बढ़ने लगता है और एक मित्रता टूटने का अवसर आ जाता है। इसलिए एक दूसरे के प्रति की गई भूलों को लापरवाही के कारण हुई मानकर उपेक्षा कर देनी चाहिए और उसका कुछ प्रभाव मन पर न रहने देना चाहिए। पर यदि कोई बात ऐसी हो जिसका मन पर गहरा असर पड़ा हो तो उसका कारण पूछ लेना चाहिए या कहा सुनी करके मन की सफ़ाई कर लेनी चाहिए। जब सभी प्रकार के मनोगत भाव मित्र पर प्रकट किए जा सकते हैं तो उसके प्रति संदेह उत्पन्न करने वाले भावों को भी प्रकट कर देने से छिपाने की क्या आवश्यकता है? ऐसी निष्कपटता और उदारता का व्यवहार रखने पर मित्रता स्थायी और एक सार बनी रहती है। मित्र भाव बढ़ाने के लिए हमें यह प्रतीक्षा नहीं करनी चाहिए कि दूसरे लोग अपनी ओर से हमसे मित्रता स्थापित करने के अवसर उपस्थित करें, वरन जिन लोगों के साथ अपने व्यापारिक या सामाजिक क्षेत्रों में अच्छे संबंध हैं, उनमें से कुछ भले विवेकशील और प्रतिष्ठित व्यक्तियों को चुन लेना चाहिए। उनके साथ आत्मीयता का व्यवहार आरंभ कर देना चाहिए। कोई सहयोग का, भेंट उपहार का, सलाह का, समय देने का, कठिनाई में हाथ बटाने का अवसर आए तो उसे बिना चूके अपना सहयोग देना चाहिए। मन, वचन एवं कार्य द्वारा किसी के द्वारा आत्मीयता का व्यवहार होते हुए जब देखा जाता है तो मन बरबस उधर खिंच जाता है। लगातार बार बार आत्मीयता के परिचय अपनी ओर से उपस्थित करने पर दूसरा भी वैसा करने को विवश होता है। यह सहयोग कुछ समय तक लगातार चलता रहे, एक दूसरे को अपनी सद्भावनाओं का आदान प्रदान करते रहे तो संबंध सुदृढ़ एवं स्थायी हो जाते हैं और मित्र भाव बढ़ जाता है। अपने से जो किसी भी दृष्टि से अधिक बड़े हैं, उनकी योग्यता एवं महत्ता का प्रभावशाली छाया ग्रहण करने के लिए उनसे मित्रभाव बढ़ाना आवश्यक है। इसी प्रकार जो अपने से छोटे हैं, उन्हें अपना सहयोग देकर ऊँचा उठाने की मानवतामयी आकांक्षाओं के साथ मित्र बनाना चाहिए।
मित्रता बड़ों से और छोटों से दोनों में ही समान रूप से उपयोगी है। बड़े लोग अपनी कृपा से हमें ऊँचा उठाते हैं और छोटे लोग सेवा सहायता करने का अवसर देकर हमारी सात्विकता को, परमार्थता को जागृत और चरितार्थ होने का स्वर्णिम सुयोग प्रदान करते हैं। बड़ों की कृपा प्राप्त करके जैसे इहलोक और परलोक की संपदा मिलती है, वैसी ही श्री समृद्धि छोटों की सेवा सहायता से भी उपलब्ध होती है। इसलिए छोटे और बड़े का भेदभाव न करके सज्जनता का ध्यान रखकर मित्रता का चुनाव करते समय रखना चाहिए। मैत्री निस्वार्थ होनी चाहिए। दो आत्माओं की एकता का जो आध्यात्मिक आनंद है, असल में वही मित्रता का सबसे बड़ा स्वार्थ है। लोग संपत्ति को प्राप्त करके सुख अनुभव करते हैं। चेतन आत्मा को जड़ संपत्ति की समीपता से भी कुछ सुख मिलता है, परंतु चेतन आत्मा को दूसरी स्वजातीय चेतन आत्मा का सानिध्य प्राप्त करके जो सुख मिलता है, वह अवर्णनीय है। परमात्मा में आत्मा को मिलाकर योगी जन परमानंद प्राप्त करते हैं, परंतु आत्मा में आत्मा को मिलाकर साधारण मनुष्य भी एक विशेष आनंद को प्राप्त कर सकते हैं। जिन पति पत्नी में पूर्ण रूप से आत्मा का केंद्रीकरण हो जाता है, वे जानते हैं कि उनको जीवन की प्रत्येक तरंग कितनी रसमयी होती है। प्रेम को उपनिषदों ने परमात्मा कहा है। श्रुति कहती है कि रसो वही सह, अर्थात प्रेम ही परमात्मा है। भक्ति द्वारा, प्रेम द्वारा ही परमात्मा को प्राप्त किया जाता है। इस प्रेम को विकसित करने की आरंभिक सीढ़ी मैत्री है। दार्शनिक कार्लाइल ने कहा है कि जो सच्ची मित्रता करने में सफल नहीं हुआ, वह परमात्मा को प्राप्त नहीं कर सकता। सांसारिक सुख दुख में साझीदार बनना, उन्नति के पथ में सहायक बनाना ही मैत्री का लाभ नहीं है, वरन आध्यात्मिक विकास उसका प्रमुख उद्देश्य है। गुरु भक्ति को योग शास्त्रों में अत्यधिक महत्व दिया है। गुरु को ईश्वर की बराबर समझकर उसकी मन, कर्म और वचन से भक्ति करने का आदेश दिया है। इसका रहस्य यह है कि पहले हम मनुष्य से सच्ची, निस्वार्थ, पवित्र आध्यात्मिक मित्रता करें। जब हम जम, जमने लगेगी, परिपक्व होने लगेगी तो ईश्वरीय प्रेम अपने आप उपलब्ध हो जाएगा। आध्यात्मिक क्षेत्र में गुरु भक्ति की, गृहस्थी क्षेत्र में दाम्पत्य प्रेम की अधिक महिमा है। सामाजिक क्षेत्र में भी सन्मैत्री का वैसा ही स्थान है, जिसे कुछ थोड़े से भी सच्चे मित्र उपलब्ध हैं, वह धन्य है। हर एक मित्रता करने वाले को यह भली प्रकार समझ लेना चाहिए कि मित्रता का उद्देश्य आत्मसुख है। उसे व्यापार या भिक्षावृत्ति न मान लेना चाहिए। अमुक व्यक्ति से हमारी मित्रता है, इसलिए उससे अमुक अमुक लाभ हम उठाएँगे, ऐसी कल्पनाएँ नहीं बांधनी चाहिए। जो ऐसी आशा बांधते हैं, वे मित्र नहीं, व्यापारी या भिक्षुक हैं। जो मित्रों की आशा पर अपने प्रयत्न छोड़ देते हैं, स्वयं अपने बलबूते पर अपना पतवार आप नहीं खेते, उनकी नाव मझधार में डूबती है।
कभी स्पष्ट या खुले शब्दों में इस प्रकार अपनी आवश्यकता मित्र के सामने प्रकट नहीं करनी चाहिए कि उसे पूरे न कर सकने पर स्वयं दुख हो या मित्र को शर्मिंदगी उठानी पड़े। यदि अच्छे व्यक्तियों का संग प्राप्त न हो तो बिना संग के रहना अच्छा, पर कुसंग से दुष्ट लोगों की समीपता से तो सदा ही दूर रहना चाहिए। साधारण संबंधों को भी मधुर व्यवहार से हम मित्रता जैसा बना सकते हैं। मधुर वार्तालाप और उदार व्यवहार से सहज ही दूसरों का मन अपनी ओर आकर्षित होता है। इस प्रकार साधारण संबंधों को भी मधुर बनाकर मैत्री जैसा आनंद उपलब्ध किया जा सकता है। एक बात और भी ध्यान में रखने की है कि मित्र का समय अनावश्यक रीति से गपशप में या निरर्थक बातों में खर्च न कराया जाए, जिससे उसके आवश्यक कार्यक्रम में रुकावट हो, जीविका में बाधा पड़े या उसके घर वालों को कष्ट हो। इसी प्रकार मित्रता के नाम पर किसी के पैसे खर्च कराने से भी सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि इन सब बातों से मित्रता कमज़ोर पड़ने लगती है और एक दिन उसके टूटने का अवसर आ जाता है। अच्छे मित्र ना मिले तो उत्तम ज्ञानवर्धक, जीवन को ऊँचा उठाने वाली अच्छी पुस्तकें पढ़नी चाहिए। पुस्तकों के माध्यम द्वारा हम संसार के बड़े बड़े महापुरुषों से सत्संग कर सकते हैं, उनके अनुभव और विचारों से लाभ उठा सकते हैं। पुस्तकों में ज्ञान का अपार भंडार छिपा पड़ा है। उनमें असंख्य उद्योगी, आदर्श व्यक्तियों के अनुभव दबे पड़े हैं। उन्हें हृदयंगम करके भी हम मित्रता के लाभों को उठा सकते हैं। सच्ची संगति का, सच्ची मित्रता का महत्व अपार है। गोस्वामी तुलसीदास जी के शब्दों में उसकी महिमा अनिर्वचनीय है। तात स्वर्ग अपवर्ग सुख, धरिय तुला एक अंग, तूल न ताही सकल मिली, जो सुख लव सत्संग। दूसरा मुख्य शीर्षक, दूसरों को अपना बनाने की कला। एक महापुरुष का कथन है, मुझे बोलने दो, मैं विश्व को विजय कर लूँगा। सचमुच वाणी से अधिक कारगर हथियार और कोई इस दुनिया में नहीं है। जिस आदमी में ठीक तरह उचित रीति से बातचीत करने की क्षमता है, समझिए कि उसके पास एक मूल्यवान खजाना है। दूसरों पर प्रभाव डालने का प्रधान साधन वाणी है। Then लेन, व्यवहार, आचरण, विद्वत्ता, योग्यता आदि का प्रभाव डालने के लिए समय की, अवसर की, क्रियात्मक प्रयत्न की आवश्यकता होती है। पर वार्तालाप एक ऐसा उपाय है जिसके द्वारा बहुत ही स्वल्प समय में दूसरों को प्रभावित किया जा सकता है। बातचीत करने की कला में जो निपुण हैं, वह असाधारण संपत्तिवान हैं। योग्यता का परिचय वाणी के द्वारा प्राप्त होता है। जिस व्यक्ति का विशेष परिचय मालूम नहीं है, उससे कुछ देर बातचीत करने के उपरांत जाना जा सकता है कि वह कैसे आचरण का है, कैसे विचार रखता है, कितना योग्य है, कितना ज्ञान और अनुभव रखता है।
जो दूसरों के ऊपर अपनी योग्यता प्रकट करता है, ऐसे प्रमुख मनुष्य को बहुत ही सावधानी के साथ बढ़ता जाना चाहिए। कई ऐसे सुयोग्य व्यक्तियों को हम जानते हैं जो परीक्षा करने पर उत्तम कोटि का मस्तिष्क, उच्च हृदय और दृढ़ चरित्र वाले साबित होंगे। परंतु उन्हें बातचीत करने का ढंग न होने के कारण सर्वसाधारण में मूर्ख समझे जाते हैं और उपेक्षणीय दृष्टि से देखे जाते हैं। उनकी योग्यताओं को जानते हुए भी लोग उनसे कुछ लाभ उठाने की इच्छा नहीं करते। कारण यह कि बातचीत के छिछोरेपन से लोग झुंझला जाते हैं और उनसे दूर दूर बचते रहते हैं। अनेक व्यक्ति ऐसे भी पाए जाते हैं जो इतने योग्य नहीं होते जितना कि सब लोग उन्हें समझते हैं। वाणी की कुशलता द्वारा वे लोग दूसरों के मन पर अपनी ऐसी छाप बिठाते हैं कि सुनने वाले मुग्ध हो जाते हैं। कई बार योग्यता रखने वाले लोग असफल रह जाते हैं और छोटी कोटि के लोग सफल हो जाते हैं। प्रकट करने के साधन ठीक हों तो कम योग्यता को ही भली प्रकार प्रदर्शित किया जा सकता है और उनके द्वारा बहुत काम निकाला जा सकता है। विद्युत विज्ञान के आचार्य जेपी राव का कथन है कि उत्पादन केंद्र में जितनी बिजली उत्पन्न होती है, उसका दो तिहाई भाग बिना उपयोग के ही बर्बाद हो जाता है। पावर हाउस में उत्पन्न हुई बिजली का एक तिहाई भाग ही काम में आता है। वे कहते हैं कि अभी तक जो यंत्र बने हैं, वे अधूरे हैं। इसलिए आगे ऐसे यंत्रों का आविष्कार होना चाहिए जो उत्पादित बिजली की बर्बादी न होने दें। जिस दिन इस प्रकार के यंत्र तैयार हो जाएँगे, तब बिजली घरों की शक्ति तिगुनी बढ़ जाएगी, खर्च तिहाई रह जाएगा। करीब करीब ऐसी ही बर्बादी मानवीय योग्यताओं की होती है। अधूरे विद्युत विद्युत यंत्रों के कारण दो तिहाई बिजली नष्ट हो जाती है। बातचीत की कला से अनभिज्ञ होने के कारण दो तिहाई से भी अधिक योग्यताएँ निकम्मी पड़ी रहती हैं। यदि इस विद्या की जानकारी हो तो तिगुना कार्य संपादन किया जा सकता है। जितनी सफलता आप प्राप्त करते हैं, उतनी तो तिहाई योग्यता रखने वाला भी प्राप्त कर सकता है। आप अपनी शक्तियाँ बढ़ाने के लिए घोर परिश्रम करें, किंतु उससे लाभ उठाने में असमर्थ रहें तो वह उपार्जन किस काम का? उचित यह है कि जितना कुछ पास में है, उसका ठीक ढंग से उपयोग किया जाए। जिन्हें मूर्ख कहा जाता है या मूर्ख समझा जाता है, वास्तव में वे उतने अयोग्य नहीं जितना कि ख्याल किया जाता है। उनमें भी बहुत अंशों तक बुद्धिमत्ता होती है, परंतु जिस अभाव के कारण उन्हें अपमानित होना पड़ता है, वह अभाव है बातचीत की कला से परिचित न होना। मनोगत भावों को भले प्रकार उचित रीति से प्रकट कर सकने की योग्यता एक ऐसा आवश्यकीय गुण है जिसके बिना जीवन विकास में भारी बाधा उपस्थित होती है। आपके मन में क्या विचार हैं, क्या इच्छा करते हैं, क्या सम्मति रखते हैं, जब तक यह प्रकट न हो तब तक किसी को क्या पता चलेगा। मन ही मन कुड़कुड़ाने से दूसरों के संबंध में भरी भली बुरी कल्पनाएँ करने से कुछ फ़ायदा नहीं। आपको जो कठिनाई है, जो शिकायत है, जो संदेह है, उसे स्पष्ट रूप से कह दीजिए। जो सुधार या परिवर्तन चाहते हैं, उसे भी प्रकट कर दीजिए। इस प्रकार अपनी विचारधारा को जब दूसरों के सामने रखेंगे और अपने कथन का औचित्य साबित करेंगे तो मनोनुकूल सुधार हो जाने की बहुत कुछ आशा है। भ्रम का, गलतफहमी का सबसे बड़ा कारण यह है कि झूठे संकोच की झिझक के कारण लोग अपने भावों को प्रकट नहीं करते। इसलिए दूसरा यह समझता है कि आपकी कोई कठिनाई या असुविधा नहीं है। जब तक कहा ना जाए, तब तक दूसरा व्यक्ति कैसे जान लेगा कि आप क्या सोचते हैं और क्या चाहते हैं। अप्रत्यक्ष रूप से सांकेतिक भाषा में विचारों को ज़ाहिर करना केवल भावुक और संवेदनशील लोगों पर प्रभाव डालता है। साधारण कोटि के हृदयों पर उसका बहुत ही कम असर होता है। अपनी निजी गुत्थियों में उलझे रहने के कारण दूसरों की सांकेतिक भाषा को समझने में वे या तो समर्थ नहीं होते या फिर थोड़ा ध्यान देकर फिर उसे भूल जाते हैं। अक्सर बहुत ज़रूरी कामों की ओर पहले ध्यान दिया जाता है और कम ज़रूरी कामों को पीछे के लिए डाल दिया जाता है। संभव है आपकी कठिनाई या इच्छा को कम ज़रूरी समझकर पीछे डाला जाता हो, फिर कभी के लिए टाला जाता हो। यदि सांकेतिक भाषा में मनोभाव प्रकट करने से काम चलता न दिखाई पड़े तो अपनी बात को स्पष्ट रूप से नम्र भाषा में कह दीजिए। उसे भीतर ही भीतर दबाए रहकर अपने को अधिक कठिनाई में मत डालते जाइए। संकोच उन बातों को कहने में होता है जिनमें दूसरों की कुछ हानि की या अपने को किसी लाभ की संभावना होती है। ऐसे प्रस्ताव को रखते हुए झिझक इसलिए होती है कि अपनी उदारता और सहनशीलता को धब्बा लगेगा। नेक नियति पर आक्षेप किया जाएगा या क्रोध का भाजन बनना पड़ेगा। यदि आपका पक्ष उचित, सच्चा और न्यायपूर्ण है तो इन कारणों से झिझकने की कोई आवश्यकता नहीं है। हाँ, अनीति युक्त मांग कर रहे हो तो बात दूसरी है। यदि अनुचित या अन्याय युक्त आपकी मांग नहीं है तो अधिकारों की रक्षा के लिए निर्भयतापूर्वक अपनी मांग को प्रकट करना चाहिए। हर मनुष्य का पुनीत कर्तव्य है कि मानवता के अधिकारों को प्राप्त करें और उनकी रक्षा करें, केवल व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए नहीं, वरन इसलिए भी कि अपहरण और कायरता इन दोनों घातक तत्वों का अंत हो।